Hello everyone, welcome to Magnet Brains. This is Vedant Singh Thakur. My dear students, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, चलिए एक नजर देख लेते हैं। Class 12th English Bihar board, Bharat is my home, doctor Zakir Hussain, chapter 2 summary. So without wasting any time my dear students, हम आगे बढ़ते हैं और कवर करते हैं इस चैप्टर की समरी। अब चलिए देखते हैं क्या है यह समरी। इन हिज स्पीच, अच्छा अब उन्होंने अपनी स्पीच में, अपनी भाषण में क्या किया है देखते हैं। Zakir admits that he is filled with a lot of emotions. अब यहाँ पर जब आप देखोगे, जब आप पार्ट को पढ़ोगे, तो हम इसी नतीजे पर पहुंचते हैं कि जो जाकिर हुसैन है हमारे, वो एक्सेप्ट करते हैं या अपनाते हैं इस बात को कि कहीं ना कहीं वो फिल्ड हैं, किससे भरे हुए हैं, किससे भरे हुए हैं, इमोशन से। आप सभी जानते हैं ना कि जब हमने पाठ पढ़ा था तो हमने एक छोटी सी जानकारी ली थी वहाँ पर, और वह यह थी कि कहीं ना कहीं यह स्पीच जो है उस समय दी गई थी जब जाकिर हुसैन जी जो है हमारे, वो क्या बने थे, प्रेसिडेंट बने थे। तो इसीलिए कहीं ना कहीं वे बहुत ज़्यादा भरे हुए हैं। किससे भरे हुए हैं? A lot of emotions. अब लॉट ऑफ इमोशंस यानी भावनाओं से भरे हुए हैं, ठीक है। आफ्टर सीइंग द कॉन्फिडेंस, जब उन्होंने क्या देखा, कॉन्फिडेंस देखा, that people have in him as they have chosen him to be president, यानी यहां पर यह कहा जा रहा है कि वो इमोशन से इतना ज्यादा भर गए जब उन्होंने क्या देखा, उन्होंने कॉन्फिडेंस देखा, ठीक है, that people have in him, जो लोगों के अंदर है, as they have chosen him to be the president of the country. क्यों? अब देखिए, स्वाभाविक है कि उनको देश का क्या चुना गया, राष्ट्रपति चुना गया, तो वो इतने ज्यादा खुश हो गए, इमोशन से भर गए, ओवरवेल्म्ड हो गए उन लोगों से जिन्होंने क्या करा, उनको चुना प्रेसिडेंट के तौर पर, उनके कॉन्फिडेंस को देखकर, उनके चुनाव को देखकर, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं chosen him to be the president of the country, यानी उन लोगों ने क्या करा, उनको चूज किया। तो स्वाभाविक है जिन लोगों ने उनको चूज किया है तो उनके प्रति तो कहीं ना कहीं भावनाएं जो है वो उमड़ेंगी ही। तो वही चीज यहां पर बताई जा रही है, which is considered to be the position of highest importance in India, यानी इसको क्या किया गया है, समझा गया है, कंसिडर किया है क्या, सबसे बड़ी पोस्ट, सबसे बड़ी पोजीशन, ठीक है, ऑफिस की, कहाँ पर? इंडिया में। तो पोजीशन ऑफ हाईएस्ट इंपॉर्टेंस है ना, बहुत महत्व की पोजीशन है। तो स्वाभाविक है कि जाकिर हुसैन जी जो हैं वो गदगद हो गए जब उन्होंने देखा कि कितने कॉन्फिडेंस के साथ लोगों ने क्या करा, उनका चुनाव किया है इस बहुत बड़ी पोस्ट के लिए। तो my dear students, यहाँ पर आप एक बात बहुत अच्छी तरीके से समझ पा रहे हैं और वो ये है कि शुरुआत जो हुई है स्पीच की वो कहीं ना कहीं भावनाओं को दर्शाते हुए हुई है। जब हमने पाठ पढ़ा था तो उसमें दिया था ना ओवरवेल्म्ड, है ना, अभिभूत हो गया हूँ। अब देखिए जो जनता है उसने क्या करा है, जो हमारे जाकिर हैं ना, जा-, जाकिर, उनको क्या किया, उनको चुना है। तो स्वाभाविक है जब उनको चुना तो कहीं ना कहीं हर व्यक्ति के भीतर, अगर आप भी हो, आपको भी अगर चुन लिया जाए, अगर आपका कोई दोस्त हो या कोई भी हो, यदि उसको सफलता प्राप्त होती है लोगों के कारण, तो कहीं ना कहीं उसके भीतर जो भावना है वो उमड़ेंगी। तो यही बात जो है स्टार्टिंग में जाकिर हुसैन जी जो हैं वो बहुत अच्छे तरीके से बता रहे हैं। अब यहां पर देखिए, he praises Doctor Radhakrishnan for all he did during his time as the president. जब वह प्रेसिडेंट बने थे, है ना, अब देखिए राधाकृष्णन भी प्रेसिडेंट बने थे, तो जब उन्होंने अपनी स्पीच दी तो जब वो अभिभूत हो गए उसके बाद वे राधाकृष्णन पर आते हैं और राधाकृष्णन के बारे में जानकारी देते हैं। वह ये कहते हैं कि राधाकृष्णन जो है कहीं ना कहीं क्या है, बहुत महान व्यक्तित्व है। अब यहाँ पर प्रेज का मतलब शाबाशी, शाबाशी देना होता है, या आप कह सकते हो किसी की तारीफ करना है। अब ऐसा किस लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं राधाकृष्णन जो है उन्होंने भी ये हाईएस्ट पोजीशन जो है इसको संभाली थी। इस कारणवश कहीं ना कहीं क्या हुआ, उनके भीतर इस बात को हम देख सकते हैं कि उनके अंदर उनके प्रति कितना आदर और कितना सम्मान जो है राधाकृष्णन के प्रति सामान्य तौर पर देखा जा सकता है। तो doctor Radhakrishnan brought his intelligence, great knowledge and unmatchable experience with him. अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि जो डॉक्टर राधाकृष्णन हैं उन्होंने क्या किया, ब्रॉट हिज इंटेलिजेंस, जो बुद्धिमानी है ना, बुद्धिमत्ता, ग्रेट नॉलेज ना, अपार ज्ञान, एरुडिशन, अनमैचेबल एक्सपीरियंस, ऐसा अनुभव जो इस तरह है कि किसी और की तरह नहीं है। मतलब आप उनके अनुभव को किसी और के अनुभव के साथ तुलना नहीं कर सकते। अनमैचेबल एक्सपीरियंस, उनका अनुभव अलग ही है।
with him. तो वह क्या करते हैं, जब वह यहाँ के प्रेसिडेंट बनते हैं तो राधाकृष्णन क्या करते हैं, अपने साथ इतनी सारी चीज़ें लेकर आते हैं। वह एक महान मस्तिष्क के धनी थे, स्वाभाविक है। राधाकृष्णन जी को आप सभी जानते हैं। चलिए आप एक काम करिए और मेरे को बताइए कि टीचर्स डे कब हम सेलिब्रेट करते हैं। अब आप लोग समझ गए होंगे कि जहां टीचर्स डे की बात आती है वहां डॉक्टर राधाकृष्णन सर्वपल्ली का नाम सर्वप्रथम लिया जाता है। क्यों लिया जाता है, इसके पीछे क्या कारण है? स्वाभाविक है, सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने बहुत अच्छे कार्य किए हैं एजुकेशन के सेक्टर में। इस कारणवश क्या किया जाता है, इनको सम्मान दिया जाता है। तभी जब अपनी पोजीशन को होल्ड कर रहे हैं जाकिर हुसैन, तो उसके पूर्व वो क्या कर रहे हैं, राधा कृष्णन जो हैं उनको प्रेज कर रहे हैं, उनकी तारीफ कर रहे हैं, क्योंकि इसके पहले वो जब पोजीशन में थे तो उन्होंने बहुत बड़े-बड़े काम किए। कहीं ना कहीं जो इंटेलिजेंसी है, इंटेलिजेंसी तो आप समझ, समझ जाते हैं ना क्या होता है, बुद्धिमत्ता या बुद्धिमानी, इंटेलिजेंस। देखिए एक प्रेसिडेंट बनने के बाद ये बहुत आवश्यक है कि आप कैसे निर्णयों को पारित करते हो। भले ही आप ये कह सकते हो कि एक डिफरेंस होता है हेड ऑफ द स्टेट और हेड ऑफ द गवर्नमेंट में, लेकिन उसके बाद भी जो हेड ऑफ द स्टेट है उसके पास कुछ पावर्स होती हैं। तो वही चीज जो है यहाँ पर देखने को मिलती है, इंटेलिजेंसी है ना, ग्रेट नॉलेज और अपार ज्ञान। हमको पता है ये वर्ड का एक शॉर्ट फॉर्म में हमने निकाल लिया, एरुडिशन का हमने मीनिंग निकाला है यहाँ पर ग्रेट नॉलेज, लेकिन आप लोग एरुडिशन वर्ड यूज कीजिएगा। तो कहीं ना कहीं उनके पास अपार ज्ञान था। आपको बताना चाहूंगा कि जो सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे, सर्वपल्ली राधाकृष्णन प्रोफेसर रह चुके हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, और ये एक ऐसे क्षेत्र के प्रोफेसर थे, आप मानेंगे नहीं, जिसके लिए आज पूरी दुनिया जो है आगे बढ़ के खड़ी हो रही है। एक ऐसा सब्जेक्ट जो बहुत कठिन माना जाता है, लेकिन बुद्धिजीवियों के लिए जो बहुत इंटेलिजेंट होते हैं उनके लिए ये सब्जेक्ट तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस सब्जेक्ट का नाम है, क्या कहोगे आप? इस सब्जेक्ट का नाम अब आप लोग कमेंट सेक्शन में करके बताओ कि मैंने आपको पढ़ाया है। लेकिन मैं आपको बता देना चाहूंगा कि यह है दर्शन शास्त्र। जी हाँ, फिलॉसफी, बिल्कुल सही समझा आपने। तो राधा कृष्णन फिलॉसफी के प्रोफेसर थे, ठीक है, दर्शन शास्त्र। तो आप लोगों को अब कोई भी कठिनाई नहीं आना चाहिए इस चैप्टर को समझने में। तो अभी तक हमने समरी में क्या-क्या कवर करा, हमने यही देखा कि किस तरह से जाकिर हुसैन जो हैं वो बहुत ज़्यादा गदगद हो गए हैं, ठीक है, और यहाँ पर किस विषय को लेकर गदगद हुए हैं, इस विषय को लेकर कि लोगों ने उनको चुना, और उसके बाद ये कहने के बाद वे राधा कृष्णन की तारीफ करते हैं, ठीक है, उनको बताते हैं कि वो एक ऐसे मनुष्य हैं, एक ऐसे मानव हैं जो इंटेलिजेंस, ग्रेट नॉलेज और अनमैचेबल एक्सपीरियंस, ऐसा अनुभव जो किसी के द्वारा आप किसी से मैच नहीं कर सकते, अनमैचेबल, मैच नहीं किया जा सकता, ऐसा अनुभव कहाँ लेकर आए? प्रेसिडेंट ऑफिस में लेकर आए हैं। He committed his entire life to gaining knowledge and being truthful. अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, देखिए अगर हम बात करते हैं एक एजुकेटर की, ठीक है, या टीचर की, या कोई भी आप प्रोफेसर की बात कर लो, जहाँ पढ़ाने की बात आती है वहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या होती है? आदान और प्रदान। टीचर क्या करता है? प्रदान करता है। क्या प्रदान करता है? ज्ञान को प्रदान करता है। तो ज्ञान प्रदान करना शिक्षक के हाथ में है। तो यहीं पर entire life to gaining knowledge, तो स्वाभाविक है अगर ज्ञान दे रहे हो तो कहीं ना कहीं ज्ञान लेंगे भी। तो टीचर क्या करते हैं, पहले पढ़ते हैं, समझते हैं और फिर उसके बाद में लोगों को समझाते हैं। जैसे मैंने आपके लिए पूरा पाठ पढ़ा, समझा, उसके बाद मैं आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ। तो कहीं ना कहीं मैं क्या कर रहा हूँ, मैं भी नॉलेज को गेन कर रहा हूँ। तो राधा कृष्णन ने क्या करा, कमिटेड हिज एंटायर लाइफ। उन्होंने क्या करा, उन्होंने ठान लिया, कमिट कर लिया कि वो पूरी जिंदगी भर क्या प्राप्त करेंगे, ज्ञान को प्राप्त करेंगे एंड बीइंग ट्रुथफुल, और कहीं ना कहीं क्या होंगे, सच्चे हो जाएंगे, ट्रुथफुल हो जाएंगे, ठीक है, तो सच से भरे हुए होंगे। तो यहाँ पर हमको एक बात साफ हो जाती है my dear student कि हर एक महान आदमी जो है सत्य की राह को ही चुनता है। अगर आप गांधी जी की बात करो, अगर हम गांधी जी की बात करते हैं तो गांधी जी ने भी क्या कहा था, अगर आप गांधी जी को देखोगे तो पहला चैप्टर जब हमने पढ़ा था तो वहां पर क्या देखा था आपने, अगर हम गांधी जी की बात करते हैं तो उन्होंने भी किसकी बात की थी, ट्रुथ, ठीक है, और किसकी बात की थी, नॉन वायलेंस की, ठीक है, मैं इसको एन भी कर देता हूं, नॉन वायलेंस की बात की थी उन्होंने। तो स्वाभाविक है कि जितने भी महान व्यक्ति होते हैं, राधा कृष्णन हो गए, हर एक व्यक्ति कहीं ना कहीं सत्य को जो है ना बहुत ज़्यादा ध्यान देता है, क्योंकि कहा गया है सत्येन धारते पृथ्वी, सत्येन तपते रवि, सत्येन वाति वायुष्य, सर्वम सत्य प्रतिष्ठितम, है ना। तो ये बहुत बड़ा आप समझ सकते हैं चाणक्य नीति से लिया है या कहीं और नीतियों का भाग मान सकते हो कि सत्य में ही हर एक चीज़ टिकी होती है। तो सत्य को ही, बीइंग ट्रुथफुल, हमेशा सच्चा रहना, सत्य का पालन करना, हमें सच्चाई के साथ जीना, यही उनका कहीं ना कहीं कमिटमेंट रहा है।
अब देखिए आगे देखते हैं। He has worked harder than anyone to explain Indian philosophical thought and the harmony among all spiritual values. अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उन्होंने क्या करा है। He has worked harder than anyone. ना यहाँ पर साफ-साफ तरीके से यही कहा जा रहा है कि इन्होंने ना बहुत बहुत ज़्यादा कठिन परिश्रम किया। किस फील्ड में? फिलॉसफी की फील्ड में। ठीक है, हम ऐसा कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा, एनी वन लग रहा है ना, तो इन्होंने सबसे ज़्यादा अधिक कठिन परिश्रम किया होगा to explain Indian philosophical thought. अब देखिए जो भारतीय दर्शन शास्त्र है उसको समझाने के लिए उन्होंने बहुत कठिन परिश्रम किया होगा। And the harmony among all spiritual values, तो उन्होंने बहुत कठिन कठिन से कठिनतम परिश्रम किया किसको समझाने के लिए? इंडियन फिलोसॉफिकल थॉट। अब इंडियन फिलोसॉफिकल थॉट क्या होता है? देखिए जब हम बात करते हैं फिलोसफी की, ठीक है, जब हम बात करते हैं दर्शन शास्त्र की, आप देखिए यहां पर क्या दिया है, दर्शन शास्त्र। तो दर्शन शास्त्र की खासियत ये होती है कि कहीं ना कहीं जब हम दर्शन शास्त्र की बात करते हैं तो हम यहाँ पर हर एक पहलू को कवर करते हैं। जैसे गीता में आत्मा के बारे में बात की गई थी, ठीक है, तो आत्मज्ञान भी बात में आ जाएगा दर्शन शास्त्र के, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं फिलॉसफी की, तो आप इसमें प्लेटो हो गए, एरिस्टोटल हो गए ना, सोक्रेटिस हो गए, तो ये सब लोग जो थे दर्शन शास्त्र का बहुत ध्यान में रखते थे, क्योंकि कहीं ना कहीं दर्शन शास्त्र में काम करना एक बहुत बड़ी मिसाल है। He always believed in the importance of humanity. वो हमेशा मानवता के महत्व पर ध्यान देते थे। The harmony among all spiritual values. अब यहां पर बात आती है हार्मनी, है ना, समन्वय। हार्मनी का मतलब क्या होता है? समन्वय, किनके मध्य? स्पिरिचुअल वैल्यूज। अब मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूंगा कि यहाँ पर जो वैल्यू टर्म है ना, वैल्यू टर्म का मतलब क्या होता है? आइडियाज ना, नए नए आइडियाज। तो कहीं ना कहीं जो स्पिरिचुअल आइडियाज हैं, आप कह सकते हो जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं जिनकी हम बार बार समझते हैं, कोशिश करते हैं। आपने सुना होगा कि मेरे वैल्यू ऐसे हैं कि मुझे ये काम करना है ना, तो हम अपने क्या करते हैं, डिज़ाइन करते हैं वैल्यूज़ को। तो कहीं ना कहीं ये सारा खेल एथिक्स के पार्ट का है, नीति के पार्ट का है, लेकिन उन्होंने हार्मनी बनाई बहुत सारे स्पिरिचुअल वैल्यूज़ के मध्य। तो आप लोगों को ये बात ध्यान रखनी है।
He always believed in importance of humanity, हमने पढ़ लिया, which is why nothing could stop him from standing up for man's right to live with honor, respect and fairness. अब देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, which is why nothing could stop him. इसी कारणवश जब उन्होंने क्या करा, यहाँ पर बिलीव किया, विश्वास किया, किस पर? इंपॉर्टेंस ऑफ ह्यूमैनिटी पे। इंपॉर्टेंस ऑफ ह्यूमैनिटी से आप क्या समझते हो? चलो आप अगर मानवता की बात करो, हम सभी ह्यूमन बीइंग्स हैं ना, और हम लोग कहीं ना कहीं एक साथ रहते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि हम सभी को सहारा चाहिए, हम सभी को महत्व चाहिए? तो कहीं ना कहीं इंसानियत को देखना, उसको नज़रअंदाज ना करना उनके पहलू में था, which is why nothing could, इसी कारणवश कोई भी उनको स्टॉप नहीं कर सका, कोई भी उनको रोक नहीं सका, है ना। Nothing could stop him from standing, इसलिए कोई उनको रोक नहीं सकता कुछ भी चीज। Standing up for man's right to live with honour, है ना। अब किस लिए? ताकि आदमी, अब देखिए man's right to live with honour, यहां पर इसका अर्थ ये निकल कर आता है कि कहीं ना कहीं हम देख सकते हैं कि हर एक आदमी जो है अपने अधिकारों के लिए क्या करता है, सीधा खड़ा हो जाता है, है ना। Man's right to live with honour, हर एक आदमी क्या चाहता है, अपनी मान प्रतिष्ठा के साथ जीना, है ना, रिस्पेक्ट एंड फेयरनेस, है ना, इज्जत के साथ, फेयरनेस के साथ। तो यहाँ पर स्वाभाविक है कि कहीं ना कहीं राइट्स और इन सब चीज़ों पर उनका फोकस जो है वो बहुत ज़्यादा रहा है। तो my dear students, यहाँ पर क्या कहा गया है हम एक बार और इसको समझ लेते हैं, अच्छे तरीके से मानस पटल में डाल लेते हैं, और वो यही है कि इसका सार ये है समरी में कि कहीं ना कहीं जब हम बात करते हैं राधा कृष्णन की, तो राधा कृष्णन ने इंडियन फिलोसॉफिकल थॉट पर बहुत फोकस किया, ठीक है। उन्होंने हार्मनी को बनाया, समन्वय बनाया, किसके मध्य में? स्पिरिचुअल वैल्यूज के, और इन्होंने किसको इंपॉर्टेंस दिया? ह्यूमैनिटी को। तो यदि आपको एग्जाम में समरी लिखने आ जाए तो आप लोग क्या कर सकते हो, देखो मैंने हाईलाइट कर दिया Indian philosophical thought, harmony among spiritual values और इंपॉर्टेंस ऑफ ह्यूमैनिटी। तो ये कुछ कीवर्ड्स हैं, इन कीवर्ड्स को आप लोग क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। समरी से सिर्फ एक ही आशय निकल कर आता है और वो है ये है कि कैसे हम चीजों को समझ सकते हैं सिंपल शब्दों में। जाकिर प्रोमिसेस द ऑडियंस, अब देखिए यहां पर क्या कहा जा रहा है, जाकिर जो है वो क्या करते हैं, प्रॉमिस करते हैं ऑडियंस से that he is accepting his duties with complete modesty.
And intends on staying committed to it. He swears his faithfulness to the Constitution of India. He explained how this constitution is a gift to citizen of independent India given by themselves. अब देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, तो यहाँ पर जो जाकिर हैं वो प्रॉमिस करते हैं किन से, ऑडियंस से, that he is accepting his duty, कि वो क्या कर रहे हैं, अपने कर्तव्य को क्या कर रहे हैं, मान रहे हैं, एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप एक बात नोटिस करिए कि जाकिर जो है यहाँ पर, जाकिर की अगर हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो आप इनको हुसैन जी बुला सकते हैं यहाँ पर, जाकिर अच्छा नहीं लगेगा, हम उनको सम्मान देंगे, लेकिन जब हम लिखते हैं तो आप ऐसे भी लिखें आप, लेकिन अभी इस समय जब हम बातचीत करें तो हम उनको हुसैन जी बुलाते हैं। Promises the audience that he is accepting his duties, ना, वो क्या कर रहे हैं, वो प्रॉमिस कर रहे हैं ना ऑडियंसेस को, जो उनकी ऑडियंस है, अब ऑडियंस जो उनको देख रही है, सामने जो मौजूद है, that he is accepting his duties, यानी वे क्या कर रहे हैं, वे एक्सेप्ट कर रहे हैं, ले रहे हैं क्या, उनकी ड्यूटीज, ठीक है, विथ कंप्लीट मॉडेस्टी ना, संपूर्ण नम्रता के साथ ना। मॉडेस्टी का मतलब क्या होता है, नम्रता। And intends on staying committed to it, और वह क्या है, intends on staying committed to it, और वह इच्छुक हैं कि वह अपने कमिटमेंट पे जो उन्होंने कहा है उस पर बने रहें। He swears his faithfulness to the Constitution of India ना, वो क्या करते हैं, आपने सुना मैं स्वेयर करता हूं, मैं प्रॉमिस करता हूं ना, ही स्वेयर्स हिज फेथफुलनेस, वो अपने लॉयल्टी जो है, अपनी फेथफुलनेस है, है ना, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के लिए क्या करते हैं, समर्पित करते हैं। उनका मानना यह है कि वह बहुत ज़्यादा फेथफुल हैं, लॉयल हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन के प्रति। तो माय डियर स्टूडेंट्स, आप इस बात को समझने का प्रयास करिए कि हुसैन जी जो है ना, यहाँ पर कहीं ना कहीं अपनी ड्यूटीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा क्या है, कंसर्न्ड हैं। वो यही कह रहे हैं कि मुझे अपनी ड्यूटीज़ को निभाना है, इस तरह निभाना है ताकि मैं अपने देश के लोगों को खुश रख सकूं, उनके क-, अपने कर्तव्यों को अच्छे से निर्वाह कर सकूं। He explains how this constitution is a gift to citizens of independent India given by themselves. अगर मैं ध्यान दूं तो यहाँ पर क्या पता चलेगा कि he explains, वे समझाते हैं, एक्सप्लेन करते हैं कि कैसे कॉन्स्टिट्यूशन जो है वह गिफ्ट है सिटीजन्स का। अच्छा, अब मैं अगर बात करता हूं नागरिकों की, तो यहाँ पर क्या है ना, नागरिक कौन है, हम ही लोग हैं, आप, मैं, हम सब क्या हैं, नागरिक है ना देश के।
तो देश के नागरिक होने के नाते ये अत्यंत आवश्यक है कि कहीं ना कहीं हम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार चलें, कुछ तो हो हमारे पास जिसके द्वारा हम अपने देश में रह सकें, खुली है ना आंखों के साथ, अच्छी सांसों के साथ, है ना। तो ही एक्सप्लेन, वह यही समझाते हैं कि how this constitution is a gift to citizens, कि कैसे ये एक तोहफा है सिटीजन्स के लिए of independent India given by themselves. यानी हम सभी सिटीजन्स ने क्या करा है, खुद को ही, जो आज़ाद भारत है ना, जहां हम रह रहे हैं, एक तोहफा दिया है, खुद की, खुद ने खुद को ही दिया है। यानी जब हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, यानी स्वाभाविक है कि हमारे पास खुद का कॉन्स्टिट्यूशन है, अर्थात डेमोक्रेसी है। तो डेमोक्रेसी जहां पर होती है, स्वाभाविक है कि डेमोक्रेसी कैसे आती है। डेमोक्रेसी आती है जब लोग क्या करते हैं, सरकार को इलेक्ट करते हैं। अब डेमोक्रेसी की निशानी यही है ना कि जाकिर हुसैन जो है उनको क्या किया गया है, सिलेक्ट किया गया है। कितनी बड़ी बात है ना, उनको वो किया गया है, अच्छे तरीके से उनको इलेक्ट किया गया है। The constitution is a new hope for our ancestors who have earned it after many racial, cultural movements and have obtained true unique value over the period of time. अब देखिए एक बहुत महत्वपूर्ण बात, जैसे कि पूर्व के चैप्टर में हमने पढ़ा था ना कि हमारे लाइफ में एंसेस्टर्स का रोल जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। एंसेस्टर्स प्रीवियस चैप्टर में देखा था कि कैसे उन्होंने बीज बोया था हमारे इंडियन सिविलाइजेशन को लेकर, है ना। तो वैसे ही यहाँ पर जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना, एक नई होप है हमारे एंसेस्टर्स के लिए ना। Constitution is a new hope for our ancestors who have earned it. अब जब कॉन्स्टिट्यूशन आया भारत के लिए तो कहीं ना कहीं क्या है, वे हमारे एंसेस्टर्स के लिए बहुत बड़ी बात है ना। एंसेस्टर्स के लिए क्या है, खुशी की बात है, एक आशा की बात है, एक आशा की किरण की बात हो गई ना। क्यों? क्योंकि उन्होंने कितना संघर्ष किया। आपको बताना चाहूंगा कि राजशाही का समय था, मोनार्की का युग चल रहा था, ठीक है। उसके बाद धीरे-धीरे परिवर्तन आया, लोगों ने डेमोक्रेसी को अपनाया। जहां पर राजा का शासन होता है वहां मोनार्की होती है, और जहां पर हमारे जो लोग हैं जो इलेक्ट करते हैं गवर्नमेंट को, तो वहां डेमोक्रेसी आ जाती है। तो यही बात जो है माय डियर स्टूडेंट्स आप लोगों को समझनी है, क्योंकि चैप्टर को पढ़ते समय हमको इन बातों पर भी ध्यान देना है। तो यहाँ पर एंसेस्टर्स ने क्या करा, हु हैव अर्न्ड इट. अब ये कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना उनकी कमाई है, कहीं ना कहीं उन्होंने क्या करा है, बड़े मेहनत के साथ, बड़े रुचि के साथ इस कॉन्स्टिट्यूशन को पाया है। कैसे?
After many racial cultural movements. देखिए भारत में क्या हुआ है, भारत में बहुत सारे ना, बहुत सारे मूवमेंट्स हुए हैं, कोई एक अकेला मूवमेंट नहीं हुआ, इतने सारे मूवमेंट्स हुए हैं माय डियर स्टूडेंट्स। अगर आप विश्वास नहीं करोगे कि इतने सारे, कहीं ना कहीं आप नोटिस कर पाओगे कि हमारे देश में गांधी जी, नेहरू जी, है ना, इन सभी महान लीडरों ने ऐसे मूवमेंट्स किए जिसके चलते हमारे देश के अंदर की खामियां जो हैं वो दूर हो गई। ठीक है, अब जैसे राजा राम मोहन रॉय हो गए, उन्होंने क्या करा था, उन्होंने सती प्रथा को लेकर मूवमेंट लाया था। ठीक है, ऐसे हमारे बहुत सारे एंसेस्टर्स थे, दादा भाई नौरोजी हो गए, विद्यासागर चंद्र जी, है ना, आप इन सबके नाम जानते होंगे कि ये बहुत फेमस नाम है। तो कहीं ना कहीं इन्होंने क्या करा, इन्होंने मूवमेंट्स किए। तो हम यहाँ पर यही देख पा रहे हैं। अब रेशियल और कल्चर ना, आप सांस्कृतिक कल्चर तो आप लोग समझते हैं ना, सांस्कृतिक कल्चरल मूवमेंट्स। यहाँ रेशियल की बात हो रही है, रेशियल यानी एथनिक, रेशियल जहाँ पर छुआछूत देखना, अनटचेबल ना, काला पीला, इन सब की बात आती है। And have obtained true unique value over the period of time. और क्या होता है, समय के साथ ना, समय की धारा के साथ, समय की धारा के साथ क्या हुआ, पीरियड ऑफ टाइम एक बहुत बड़ी सच्ची यूनिक यानी अलग अलग थलग सी जो मूल्य है, जो वैल्यू है, उसको उन्होंने क्या करा, उसको उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से ऑब्टेन किया, पाया। तो स्वाभाविक है माय डियर स्टूडेंट्स, इस बात को तो समझना चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि कहीं ना कहीं जिस देश में हम रह रहे हैं उस देश की जानकारी, उस देश में क्या घटित हो रहा है, किस तरह से घटनाएं जो हैं वो हो रही हैं और किस प्रकार से ये सब कुछ जो है कहीं ना कहीं परिवर्तित कर रहा है हमारे समाज को। आज हमारे देश की जो परिस्थिति है वो कहीं ना कहीं बहुत अलग है पहले के मुताबिक। क्यों? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन आ गया है। तो यहीं पर हम देख सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन के महत्व को भी दर्शाया गया है। Zakir swore himself to work in line with these values. तो उन्होंने यही कहा है कि इन सभी वैल्यूज के साथ ना, वो ये कहते हैं कि मैं ये प्लेज करता हूँ, मैं ना ये मानता हूँ कि मेरे को भी इन्हीं वैल्यूज के साथ क्या करना है, कार्य करना है। स्वाभाविक है ना माय डियर स्टूडेंट्स, कितनी बड़ी बात जो है यहाँ पर कह रहे हैं वो कि ये जो वैल्यूज हैं, ये जो मूल्य हैं, वो ऐसे ही थोड़ी आए हैं, कितनी मेहनत करनी पड़ी, कितनी मेहनत करके हम उसको अपने हाथों तक लेकर आए हैं। तो वही वैल्यूज, उन्हीं को हम क्या करेंगे, अपने पास संभाल के रखेंगे।
He explains that the outcome of a value may become insufficient over time, but the values stay valid forever and lead to new perceptions. अब देखिए यहां पर क्या कहा जा रहा है। My dear students, he explain, वो क्या कर रहे हैं, वो समझा रहे हैं, एक्सप्लेन कर रहे हैं that the outcome of a value may become insufficient. कभी-कभी ऐसा हो सकता है ना। अब देखिए आउटकम का मतलब क्या होता है, आउटकम से क्या समझते हैं, जो निकल कर आता है ना, आउटकम ना, फाइनल रिजल्ट भी कह सकते हो। तो कहीं ना कहीं जो आउटकम होता है वैल्यू का, वो हो सकता है कि कहीं ना कहीं वो क्या है, इनसफिशिएंट है ना, अपर्याप्त है, इनएडिक्वेट है। ओवर टाइम, समय के साथ बहुत अपर्याप्त देखने को मिल सकता है, लेकिन the value stay valid for ever. लेकिन हमेशा वैल्यू जो होती है ना, वो हमेशा क्या रहती है, एक जैसी रहती है, सही रहती हैं। And lead to new perceptions, और नए विचारधारा है ना, नई सोच, नई सोचने की जो दृष्टिकोण होते हैं उनमें भी क्या होता है, कहीं ना कहीं हमको उनकी तरफ लेकर जाती हैं। तो my dear students, मैं आप लोगों से एक प्रश्न करता हूं और वह प्रश्न ये है कि आप लोग इस बात को मेरे को बताइए कि हमारे जीवन में मूल्यों का क्या अर्थ होता है। स्वाभाविक है, हम सभी कौन हैं, हम सभी इंसान हैं। हम लोगों को कहा जाता है, अगर आप थ्योरीज पढ़ोगे डार्विन वगैरह की, तो कहीं ना कहीं अब तो वो थ्योरीज हटती चली गई है एनसीईआरटी से, लेकिन अगर आप ध्यान दो तो आप इस चीज को पाओगे कि कहीं ना कहीं जो थ्योरीज हैं, हर चीज है, उसके बाद भी कुछ वैल्यूज ऐसे होते हैं जीवन के जो हमेशा एक जैसे ही रहते हैं। तो my dear students, मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि जीवन में मूल्यों का बहुत बड़ा रोल होता है। मूल्यों को समझें, मूल्यों को अपने जीवन में धारण करें। He mentions that the past realization being derived. अगर हम यहाँ पर ध्यान दें तो हमें ज्ञात होगा कि वह ऐसा बताते हैं कि जो पास्ट रियलाइजेशन है, जो अनुभूतियां हैं, अनुभूति जानते हैं ना, अनुभव, बीइंग डिराइव्ड ना, being derived from the values are not gone or stable but are still relevant and changing. अब यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि वह ऐसा बताते हैं, वह मेंशन करते हैं that the past realization, जो पूर्व के अनुभव थे ना, पूर्व के अनुभव, being derived from the value, ये सभी कहां से आए, मूल्यों से आए, ठीक है, वैल्यूज से आए, are not gone और stable but are still relevant and changing, ना, वो भी कहीं गए ही नहीं है या कोई स्टेबल नहीं है, वो हमेशा क्या हो रहे हैं, रिलेवेंट है, बिल्कुल औचित्य जो है उनका वो सही है, एंड चेंजिंग, और वो क्या है, बदल रहा है।
अब देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, they determine the quality of life. अब आप लोगों को पता होना चाहिए कि वैल्यू कहीं ना कहीं क्या दर्शाते हैं, डिटरमाइन क्या करते हैं, क्वालिटी ना क्या है, बढ़ियापन, क्वालिटी क्या है लाइफ की ना। हम लोग बोलते हैं ना कि खाने की क्वालिटी अच्छी रखो, तो बढ़िया खाना होना चाहिए, क्वालिटी तो हो उसमें। तो वैसे ही जिंदगी की जो क्वालिटी है उसको वो बताते हैं। We are living in now and scope of improvement we have in the future. अब यहाँ पर देखिए क्या कहा जा रहा है, they determine the quality of life we are living in now ना। अब देखिए एक क्वालिटी होती है जीवन की जो इस समय हम जी रहे हैं, और ऐसी क्वालिटी जिंदगी जो हम आने वाले समय में जिएंगे। हमारे वैल्यू हमको यही तो बताते हैं ना। अगर मैं अपने मूल्य सिद्धांतों को, अपने वैल्यूज को ऐसा बना के रखूं कि मैं जो भी पढ़ा रहा हूं अपने स्टूडेंट्स को ऐसा पढ़ाऊं कि वो इतना अच्छा पढ़ें कि उनके बहुत अच्छे मार्क्स आएं, मैं ऐसा पढ़ाऊं कि हर एक शब्द उनके दिमाग में छप जाए, तो कहीं ना कहीं क्या होगा, quality of life we are living in ना, तो कहीं ना कहीं क्या है इसका एक इम्पैक्ट पड़ेगा क्वालिटी ऑफ लाइफ पे। क्योंकि अगर मैं आपको और अच्छे से पढ़ाऊंगा तो कहीं ना कहीं क्या होगा, मेरी ज़िंदगी में फ़र्क पड़ेगा, इस समय पढ़ाने से फ़र्क पड़ेगा और आने जाने आने वाले समय में भी बहुत फ़र्क पड़ेगा। वैसे ही आप लोग भी अगर आज अच्छे से पढ़ोगे, अपने मूल्यों को बना के रखोगे, कुछ अच्छे मूल्य अगर जीवन में हैं, तो उसके तहत क्या होगा, आपका आज का समय ना, जिस समय में आप रह रहे हो, और ऐसा समय जहां आप रहोगे इन द फ्यूचर, वो सब क्या होगा, उसका स्कोप आ जाएगा ना, the scope of improvement we have in the future. यानी कहीं ना कहीं हर तरफ हम देख पाएंगे स्कोप आ जाएगा इंप्रूवमेंट का, सुधारने का समय आ जाएगा ना, तो हर चीज को हम सुधार पाएंगे। Zakir mentions that the process of bringing new changes to the system brings about growth in both national culture and character. अब देखिए माय डियर स्टूडेंट्स, यहां पर क्या कहा जा रहा है, यहां पर कहा जा रहा है कि जाकिर जो है ना वो बता रहे हैं, मेंशन करते हैं कि जो प्रोसेस है bringing new changes to the system, जो हमारे तंत्र है उसमें नए बदलाव लाने का, है ना, आप लोगों को पता है ना प्रोसेस अर्थात प्रक्रिया जो है, प्रक्रिया की हम बात कर रहे हैं, ब्रिंग्स अबाउट ग्रोथ, वो क्या करता है, ग्रोथ लेकर आता है। दोनों नेशनल और कल्चरल, है ना, नेशनल कल्चर की अगर हम बात करें, नेशनल कैरेक्टर की बात करें, कैरेक्टर कल्चर ये दोनों के आगे नेशनल नहीं लगाया इन्होंने, बस एक ही जगह लगाया, तो आप उन दोनों को ऐसे कंसिडर करोगे, नेशनल कल्चर और नेशनल कैरेक्टर। तो इसी की बात की जा रही है कि कहीं ना कहीं जो प्रोसेस है ना, bringing new changes system brings about growth in both नेशनल कल्चर एंड कैरेक्टर। अब अगर आप बदलाव देखोगे तो सबसे पहला बदलाव कहां पर आएगा? एक आएगा हमारा नेशनल कल्चर, जो राष्ट्र की जो संस्कृति है उस पर उसका प्रभाव आप देख पाओगे, ठीक है। और साथ ही साथ आप चरित्र पर भी उसका व्यवहार, उसका जो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट देख पाओगे। तो ये जो ग्रोथ है वो होगी इन दोनों में। अकॉर्डिंग टू हिम, उनके अनुसार, इट इज एजुकेशन, ये क्या है? यह एक एजुकेशन है, ये एक पढ़ाई है, that brings about continuous changes, जो क्या करता है, जो कंटिन्यूअस चेंज लेकर आता है, लगातार बदलाव लाता है in the mind set of people ना, लोगों के माइंड में ना, लोगों के मन में क्या लेकर आता है, कहीं ना कहीं यह एक बदलाव लेकर आता है। तो देखिए एजुकेशन का रोल जो है माय डियर स्टूडेंट्स बहुत बहुत बड़ा है। आप लोगों को बताना चाहूंगा कि एजुकेशन जो है ना एक अस्त्र की तरह है। अब आप देखिए, अगर हम नेशनल कल्चर की बात करते हैं या कैरेक्टर की बात करते हैं, कहीं ना कहीं जो एजुकेशन है यही तो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो ये एजुकेशन है जो कहीं ना कहीं क्या करता है, बहुत बड़ा चेंज लेकर आता है, कहाँ पे, लोगों के माइंडसेट में, है ना। अब माइंडसेट का मतलब क्या होता है, जो हम दिमाग में सोचते हैं ना, हर एक आदमी का माइंड सेट होता है। जैसे मेरा सेट है माइंड कि मुझे इस तरह कार्य करना है, इस तरह बताना है। आप अगर किसी और टीचर को देखोगे साइंस की, सोशल के, तो उसका माइंडसेट अलग होगा, ठीक है। अब जैसे English में तो मैं आपको पूरा पूरा बता रहा हूँ एब्सोल्युटली ना, अच्छे तरीके से। लेकिन अगर हम साइंस में जाएं तो साइंस में कॉन्सेप्ट होता है, साइंस में इतना वर्ड मीनिंग्स पे ध्यान नहीं दिया जाता था। तो साइंस वाले का माइंडसेट कैसा होगा कि उसने ये पढ़ा और डायरेक्ट वो आपको ये बता देगा कि इसका कॉन्सेप्ट क्या है। और आप लोगों का माइंडसेट भी ये होगा कि हम कैसे देखें चीजों को, समझें किस तरह। तो English वाले टीचर के साथ आपका माइंडसेट कैसा है कि एक एक लाइन अर्थ के साथ समझाई जाए, ठीक है। साइंस वाले टीचर के साथ कैसी, कैसी रहेगी, आपके साथ इस तरह का माइंडसेट रहेगा कि आपको कॉन्सेप्ट समझना है। हिंदी में मात्राओं का रहेगा। तो हर एक सब्जेक्ट को पढ़ते समय आपका माइंडसेट अलग रहता है, रहता है कि नहीं रहता। और वैसे टीचर का भी दृष्टिकोण जो है वो बिल्कुल बहुत अलग रहता है। तो वही चीज जो है हम यहाँ पर आपको बता रहे हैं। तो continuous change in the mindset, और एजुकेशन जो है, जो पढ़ाई लिखाई है, वो लोगों के माइंडसेट में बहुत बड़ा प्रभाव डालती है, है ना। तो वही चीज है। अब आप लोग जैसे मैं, अगर मेरे माइंडसेट पे कोई प्रभाव पड़ेगा, मैंने बहुत पढ़ा है, तो कहीं ना कहीं पढ़ने से क्या होगा, मैं आपको बहुत सारी चीजें लिंक कर करके पढ़ाऊंगा, जिससे क्या होगा, आप लोगों की जो बुद्धिक बौद्धिक क्षमता है वो बढ़ेगी, आपको चीजें समझ में आएंगी। तो इसलिए कहा जाता है कि हमें हमेशा अच्छी एजुकेशन लेनी चाहिए। आज जब आप इस वीडियो को देख रहे हो, बहुत सारी चीजें आप समझ रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपके माइंडसेट में कुछ बदलाव आ रहा है कि नहीं, हमको और कैसे उस चीज को समझना है। तो एजुकेशन का रोल बहुत बड़ा है।
अब देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, he feels that if he is not wrong in estimating the main reason. अब अगर हम ध्यान दें, estimating the main reason, estimating the main reason behind election as the president, कहीं ना कहीं वो ये कह रहे हैं कि मैं, मैं गलत नहीं हो सकता इस विषय को प्रिजम्पशन करने में, एस्टिमेट करने में, सम टोटल निकालने में कि जो मेन रीज़न है इलेक्शन का, मतलब कुछ तो कारण ऐसा हुआ जिसके चलते उनको प्रेसिडेंट में, प्रेसिडेंट की जो पोस्ट है उसके लिए उनको इलेक्ट किया गया। It is because of his contribution towards educating the population, है ना। कहीं ना कहीं ऐसा इसलिए था क्योंकि उन्होंने क्या करा था, उन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया था, सहायता की थी किसके टुवर्ड्स, एजुकेटिंग द पॉपुलेशन। अब देखिए उनके मन में ना ये बात साफ-साफ झलक रही है कि कहीं ना कहीं वो अपने आप को गलत नहीं ठहराना चाह रहे इस बात को लेकर। उन्होंने एक टोटल आइडिया निकाल लिया है, एस्टिमेट निकाल लिया है ये बात का कि कहीं ना कहीं उनका जो सिलेक्शन है ना, अगर आप उनकी बात करो, उनकी सिलेक्शन की बात करो एज अ प्रेसिडेंट, तो लोगों ने उनको चुना इसीलिए ही है क्योंकि कहीं ना कहीं वे क्या थे, बहुत ज़्यादा सक्रिय थे। किस फील्ड में सक्रिय थे? एजुकेशन की फील्ड में सक्रिय थे। तो लोगों को वो क्या करते थे, एजुकेट करा करते थे, लोगों को सिखाया करते थे, बताया करते थे। तो इसके चलते क्या हुआ माय डियर स्टूडेंट्स, कहीं ना कहीं उन्होंने क्या करा, एक तरीके से अपनी एक छवि जो है उसको निर्मित कर लिया। तो इस छवि का निर्माण है ना, इस छवि का बनना, निर्मित होना ही उनकी सिलेक्शन का सबसे बड़ा कारण बन गया। He firmly believes that education plays the most important role. अब वो दृढ़तापूर्वक बिलीव करते हैं that education plays, जो एजुकेशन है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, है ना, most important role in fulfilling the motives. जो मोटिव्स होते हैं, है ना, जो कारण होते हैं नेशन के, as it only determines the quality of mindset, क्योंकि कहीं ना कहीं वो क्या डिटरमाइन करता है, सिर्फ एक विशेषता, एक क्वालिटी जो होती है माइंडसेट की, किसकी, लोगों की, है ना, जो उसमें रह रहे हैं उसको बताता है। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, He firmly believes that education plays the most important role in the fulfilling the motives of a nation. देखिए, एक राष्ट्र की अगर मैं बात करता हूं, हर एक राष्ट्र की अगर हम बात करें, भले ही अमेरिका हो, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ना, यूएसए की बात हो रही है, इंडिया, तो हर एक राष्ट्र का अपना खुद का एक मोटिव होता है। उस मोटिव के तहत क्या किया जाता है ना, कहीं ना कहीं वो अपने आप को बढ़ाना चाहता है। तो यहाँ पर जो उनका फर्म बिलीव है कि जो एजुकेशन है वो क्या करता है, बहुत बड़ा रोल प्ले करता है फुलफिलिंग द नेशन का मोटिव है ना। मोशन, आप देखिए ना, एजुकेशन नहीं होगी तो कहीं ना कहीं क्या होगा, जो उद्देश्य है राष्ट्र का वो पूरा नहीं हो पाएगा। और उद्देश्य क्या होते हैं? उद्देश्य ऐसी चीज़ें होती हैं जो राष्ट्र का विकास करती हैं, ठीक है। As it only determines the quality of mindset of the people living in it ना, कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि कैसे माइंडसेट में लोग रहा करते हैं ना। Zakir promises to stay faithful to the legacy of our culture that has been continuing for so many years. अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जाकिर जो हैं वो क्या करते हैं, वायदा करते हैं टू स्टे फेथफुल ना, कि वो कैसे रहेंगे, दृढ़तापूर्वक फेथफुल रहेंगे, है ना। फेथफुल का मतलब आप ऐसे भी निकाल सकते हैं लॉयल होना, ठीक है, किसके प्रति, to the legacy of our culture, जो हमारी कल्चर की संपदा है उसके लिए, है ना। दैट हैज बीन कंटिन्यूइंग, जो कि क्या है, बहुत सालों से चली आ रही है, फॉर मैनी ईयर्स, बहुत सालों से आप एक बात देख पा रहे हो कि जो हमारा कल्चर है वो चला आ रहा है। तो माय डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर जाकिर हुसैन जो हैं इस बात को स्पष्ट कर रहे हैं कि वो क्या चाहते हैं, वह यही चाहते हैं कि यहाँ पर उनको फेथफुल होना होगा, किसके प्रति, अपने कल्चर के प्रति जो बहुत समय से चला आ रहा है, है ना, और जो लिगेसी है हमारे कल्चर की, तो स्वाभाविक है इतने बड़े पद पर आने के बाद संभवतः कभी-कभी आदमी इस बात को ध्यान नहीं देता, जैसे आम आदमी, लेकिन प्रेसिडेंट होने के नाते, प्राइम मिनिस्टर होने के नाते जो लिगेसी है ना, संपदाएं हैं कल्चर की, उसको मैनेज करना पड़ता है। अब आपने उदाहरण देखा होगा कि जो हमारे प्रधानमंत्री हैं उन्होंने क्या करा, उन्होंने उद्घाटन किया था ना नई संसद भवन का, 28 मई 2023 की हम बात कर रहे हैं ना, दो तीन, तो उस दिन उन्होंने जब उसको उद्घाटन करा तो सेंगोल को रखा वहां पर, ठीक है, बड़े-बड़े चिन्ह बनाए, अखंड भारत की नींव रखी। तो कहीं ना कहीं जो जाकिर हैं वो प्रॉमिस करते stay faithful to the legacy of our culture. तो मोदी जी ने भी क्या करा, कहीं ना कहीं अगर आप ध्यान दोगे आप पाओगे कि जो लिगेसी है, जो संपदा है हमारी कल्चर की, उसको क्या किया, मान दिया, सम्मान दिया। तो वही जाकिर जाकिर जी करेंगे। तो मेरा कहने का अर्थ यहाँ पर सिर्फ एक ही है माय डियर स्टूडेंट्स, कि बड़ी पोस्ट में आने के पश्चात सर्वप्रथम हमको देश का हित देखना पड़ता है और साथ ही जिसके साथ कल्चर है, वहाँ का ट्रेडिशन है, उन सब पर भी हमको इक्वल अमाउंट पर ध्यान देना पड़ता है। Where it has come from, who and and who contributed in the making of it. ना, बावजूद भले ही हम कंट्रीब्यूशन की अगर हम बात करें, हमको पता है कि हमारे यहाँ पर आप अगर ध्यान दोगे तो कितने सारे कल्चर्स हैं। हमारा भारत एक गुलदस्ते की समान है। आप विश्वास नहीं करोगे, कहीं पारसी हैं, आप अगर आप हो सकते हैं आप जैन हो, आप बौद्ध हो, ठीक है, तो आपने जब संसद भवन का निर्माण हो रहा था और जब पूरा हो गया उसके बाद आप अगर इनॉग्रेशन मूवमेंट देखे होंगे तो वहाँ पर आपने नोटिस किया होगा कि कितने सारे अलग-अलग अलग-अलग कल्चर के है ना महात्मा गण आए थे, ठीक है, मौलानाज थे, आप वहाँ पर देख सकते हैं पारसियों के गुरु थे, उन सब लोगों ने क्या करा, आशीर्वाद दिया। तो वही चीज़ है कि कहीं ना कहीं इतने सारे लोगों के साथ जुड़ जुड़ के क्या हुआ है, हमारा भारत का निर्माण हुआ है। तो वही है कि despite where it has come from and who contributed in the making of it, हम ये नहीं कह रहे कि हमको ध्यान देना है कि कौन ने किसने क्या-क्या कंट्रीब्यूशन किया। बावजूद इसके हो सकता है कि मुगलों ने मुगल लोगों का आक्रमण हुआ था भारत में, ठीक है, सुल्तान लोग आए, दिल्ली सल्तनत आप जानते होंगे, तो कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग भारत में आए, आक्रमण किया, इन्वेजन किया, लेकिन उसके चलते हमारी संस्कृति में बहुत बढ़ोतरी हुई। He promises towards working for the whole of our nation's idea, customs and norms. अब देखिए, अगर मैं बात करता हूं यहाँ पर आइडिया के, कस्टम्स के, नॉर्म्स जो चले आ रहे हैं ना, मैंने मान्यताएं है ना, नॉर्म्स, कस्टम्स, आइडियाज ना, जो हम आप सोचते हैं ना आइडियाज कि आज क्या किया, आज मैंने सोचा है कि हम एक बैलून बनाएंगे, ठीक है, जो पत्थर का होगा। लाइक आप उदाहरण के तौर पर देखिए, मैं आपको इस उदाहरण दे रहा हूँ कि आइडियाज अलग-अलग नए नए इनोवेटिव आइडियाज होते हैं, कॉन्सेप्ट्स होते हैं, तो उसी की बात हम यहाँ पर करते हैं। कस्टम्स भी आप सभी को पता है, ट्रेडिशन से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि he promises towards working for the whole of our nation's idea, custom and norms. यानी आप इस बात को समझ लीजिए कि जो प्रेसिडेंट जो हैं हमारे जाकिर हुसैन जी जो स्पीच दे रहे हैं, वह ये वायदा कर रहे हैं, वह इस बात पर खड़े हैं, प्रॉमिस कर रहे हैं, प्लेज ले रहे हैं कि वह इसको एक कर्तव्य मान रहे हैं, वह इसको एक ड्यूटी मान रहे हैं, जिसके चलते क्या होगा, जिसके चलते वे कास्ट, क्रीड है ना, नेचर, आइडिया, कस्टम, हर एक चीज़ को देखेंगे, समझेंगे और कहीं ना कहीं इन तीन चीज़ों के लिए कार्य करेंगे। तो ये तीनों बहुत बहुत ज़्यादा महत्व है रखते हैं अपने अपने जगहों पर, इन पर हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन आप इस बात को याद रखिए कि यह बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बात को इतने अच्छे से ध्यान में रखिए कि इसको आप यहाँ पर नोट डाउन भी कर सकते हैं, स्टार भी लगा सकते हैं।
अब यहां पर दिया है ही टेक्स एन ओथ। अब यहां पर ओथ का मतलब क्या होता है? शपथ लेना ना, शपथ लेना। तो वो क्या लेते हैं? वह शपथ लेते हैं to stay true hearted to the country despite the barrier of language and religion. यहाँ पर कहा जा रहा है कि वह ओथ ले रहे हैं, वो क्या कह रहे हैं, शपथ ले रहे हैं टू स्टे ट्रू हार्टेड, यानी क्या रहना चाहते हैं, एकदम सत्यनिष्ठ है ना, दिल से सत्यनिष्ठ रहना चाहते हैं टू द कंट्री ना, अपने देश के प्रति पूरे दिल के साथ सत्यनिष्ठा रखना चाहते हैं डिस्पाइट द बैरियर, भले कितने सारे रुकावटें हों, बैरियर्स का मतलब क्या होता है, रुकावटें, ऑफ लैंग्वेज एंड रिलीजन है ना, कितनी भाषा है, कितने ही आप ध्यान दो, कितने ही धर्म है, and work toward strengthening its power in the benefit of people. और वो क्या करना चाहते हैं, वह कार्य करना चाहते हैं ताकि वो मजबूत बना सके, स्ट्रेंथन कर सके, है ना, अपनी खुद की शक्ति को in the benefit for people, ताकि लोगों को क्या दिया जा सके, बेनिफिट मिल सके, बावजूद, इररिस्पेक्टिव का मतलब रिगार्डलेस ऑफ, भले ही यहाँ पर वो हर चीज पर ध्यान नहीं देंगे, वहां पर इररिस्पेक्टिव का मतलब यही है कि बावजूद कोई भी कास्ट हो, इररिस्पेक्टिव रिगार्डलेस ना, रिगार्डलेस कोई भी कास्ट हो, कोई भी कलर हो, कोई भी रिलीजन हो। तो यहां पर क्या कहा जा रहा है, अब जो हमारे जाकिर हुसैन जी हैं उन्होंने ना ओथ ली है, ठीक है। अब ओथ लेने का अर्थ होता है शपथ लेना। जब भी हम शपथ लेते हैं तो शपथ में हम ऐसे वाक्यों का उपयोग करते हैं जो क्या करता है, सारे राष्ट्र को पल्लवित कर देता है और सारे राष्ट्र के प्रति अपने भावनाओं को बताता है ना, अपनी भावनाओं को दर्शाता है। तो वही चीज है। तो यहां पर उन्होंने क्या करा, oath to stay true hearted to the country. देखिए भले ही हमारे भारत में कितने ही सारे कल्चर हों, कितने ही सारे रिलीजन हों, उसके बावजूद भी वह क्या होंगे, सत्यनिष्ठ होके अपने कर्तव्यों का पालन करेंगे, इरिस्पेक्टिव है ना, हर चीज पर ध्यान देंगे, ठीक है, irrespective of caste, creed and culture. यानी स्वाभाविक है कि वह यहाँ पर ये कह रहे हैं कि वह कोई एक कास्ट और क्रीड को नहीं देखेंगे, वो इन पर ध्यान नहीं देंगे, उनको ध्यान ना देते हुए वो क्या करेंगे, सिर्फ स्ट्रेंथन करेंगे किसको, शक्ति को, ताकि क्या हो, बेनिफिट हो हर एक व्यक्ति को। ऐसा नहीं है कि आप हिंदुओं को ही देखेंगे, ठीक है, मुस्लिम्स को छोड़ देंगे, सिख्स को देखेंगे तो क्रिश्चियन को छोड़ देंगे, नहीं। यहां पर रिगार्डलेस ना, इरिस्पेक्टिव ऑफ their caste ना, कैसे भी कोई भी कास्ट के हों, कोई भी महान पंथ के हों, तो उसके बाद भी वो क्या करेंगे, सबको इक्वल अमाउंट में क्या करेंगे, सर्व करेंगे। तो यही बात यहां पर कही जा रही है। He calls India his home and the citizens his family.
वे क्या कहते हैं कि इंडिया जो है ना उनका घर है, bharat is my home. Bharat क्या है? भारत मेरा घर है और मेरी फैमिली है। तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आपके Chapter का ना, Chapter का जो टाइटल है bharat is my home क्यों रखा गया है। देखिए इसलिए रखा गया है क्योंकि कहीं ना कहीं वे भारत को क्या मानते हैं, अपना घर मानते हैं। हम कहते हैं ना वसुधैव कुटुंबकम, सारा विश्व मेरा क्या है, परिवार है। तो परिवार होने के नाते हम क्या करते हैं, अपने परिवार की देखभाल करते हैं, अपने परिवार के प्रति समर्पित होते हैं, अपने परिवार की सुरक्षा करते हैं और साथ ही साथ हम क्या करते हैं, अपने परिवार को मैनेज करके चलते हैं। तो यही बात है, यही बात जो है वो उसको बहुत स्पष्ट तरीके से इन दी एपरेंट वे समझाने का अभ्यास कर रहे हैं, मतलब प्रयास कर रहे हैं। ठीक है my dear students, He is happy that his people have appointment, appointed him to lead this family. अब यहां पर क्या कहा जा रहा है, he is happy, वो बहुत ज्यादा क्या है, बहुत ज्यादा प्रसन्न है। That is people have appointed him, क्योंकि लोगों ने उनको चुना है, to lead this family, ताकि क्या करें, इस फैमिली को लीड कर सकें, फॉर सम टाइम, है ना, कुछ समय के लिए क्या कर सके, उसको लीड कर सके। एंड ही थिंक्स दैट, और वह ऐसा सोचते हैं, that it is his honour, ये उनका क्या है, यही उनका ऑनर है, to be able to work towards making his home, यानी यह उनका क्या है, कर्तव्य है, ऑनर है, सम्मान की बात है, to be able to work towards making his home powerful, यानी वो ऐसा कार्य कर रहे हैं, उसको देखकर उनको अंदर क्या ऑनर की फीलिंग आती है ना। स्वाभाविक है कि वो उनका एक सम्मानजनक बात है कि वो ऐसा कार्य कर रहे हैं अपने देश को पावरफुल बनाने के लिए। A place that is capable of keeping people, एक ऐसी जगह जो क्या है, कैपेबल है ना, keeping people entirety entirely busy with constructing a lifestyle that is flourishing and elegant, यानी द प्लेस ना, जो जगह है वो क्या है, पूरी तरीके से कैपेबल है, अच्छी है, किस लिए, कीपिंग पीपल एंटायरली बिजी, ताकि लोगों को क्या किया जाए, पूरी तरीके से बिजी रखा जाए, विद कंस्ट्रक्टिंग अ लाइफस्टाइल ना, एक इस तरह के जीवनचर्या बनाए जाए ताकि वो क्या हो, फ्लरिश हो और एलिगेंट बने और बढ़िया बने। तो यहां पर क्या कहा जा रहा है माय डियर स्टूडेंट्स, यहां पर यही कहा जा रहा है कि वे बहुत ज्यादा प्रसन्न हैं कि his people have appointed him to lead this family. अब देखिए, जब लोगों ने उनको सिलेक्ट कर लिया तो स्वाभाविक है कि अब वो प्रेसिडेंट बनेंगे, बनेंगे। तो प्रेसिडेंट बनने के साथ-साथ उनके हाथों में बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो हैं वो आ गई हैं। तो उनका सबसे पहला लक्ष्य तो यही होगा ना कि वो क्या करें, शक्ति का संवर्धन करें और साथ ही साथ लोगों के भीतर एक अच्छी भावनाओं को जागृत करें।
यानी उनको क्या करना है, अब उनको अपॉइंट कर लिया गया है तो अब वो क्या है, फैमिली के क्या बन गए, लीडर बन गए। तो एक लीडर क्या करता है, हर एक व्यक्ति को जो उनकी फैमिली का रहता है उसको क्या करते हैं वो, उसको बहुत अच्छे तरीके से उसको मोटिवेट करते हैं, उसको बताते हैं। और some time and he thinks that it is his honour. अब देखिए कुछ समय के लिए ना, स्वाभाविक है उनको कुछ ही समय के लिए क्या बनाया गया है, कुछ ही समय के लिए, कुछ चंद सालों के लिए प्रेसिडेंट बनाया गया है। तो उस, उस समय को, उस समय को उनको क्या करना है, बहुत अच्छे तरीके से उपयोग करना है, इस तरह से कि सारे लोग उनको याद रखें, ठीक है। And he thinks that it is his honour, उनको तो ऐसा लगता है कि उनके सम्मान की बात है। अब आप बोलोगे सर सम्मान की बात क्यों है? स्वाभाविक है, जब आप प्रेसिडेंट बन जाओगे, उदाहरण के तौर पर आप प्राइम मिनिस्टर बन जाओ और लोगों के लिए सहायता करना प्रारंभ करो, तो कहीं ना कहीं ये एक सम्मान की बात भी तो है कि मैं भी आपको सम्मान की नज़रों से देखूंगा, बाकी लोग भी आपको सम्मान की नज़रों से देखेंगे। तो वही बात है, that it is his honour to be able to work towards, यानी उनके लिए सम्मान की बात होगी कि वह कार्य करेंगे किसके तरफ, मेकिंग his home powerful, यानी जो उनका घर है उसको वो और शक्तिशाली। तो मैंने यहाँ पर आपको दोबारा से एक बहुत अच्छे तरीके से इस लाइन को समझाया है और मुझे लगता है कि आप लोगों के माइंड में अब कोई डाउट नहीं होगा। एंड हेवनली है ना, a place that is capable of keeping people entirely busy with constructing lifestyle that is flourishing and elegant. तो कहीं ना कहीं आप विश्वास करोगे कि हमारा देश जो है वो आगे फ्लरिश होगा, एलिगेंट बनेगा। Zakir calls the country his family. अब यहाँ पर देखिए क्या कहा जा रहा है कि जाकिर जो हैं वो क्या कह रहे हैं कि कंट्री his family. अगर हम ध्यान दें तो हमको ये बात ज्ञात होगी कि जाकिर जो है ना, calls the country his family, यानी वो अपने जो पूरी कंट्री है उसको वो फैमिली मान रहे हैं। फैमिली तो आप सभी जानते हैं क्या होता है ना, फैमिली क्या है। हम सभी लोग जब एक सदस्य होते हैं, एक परिवार बन जाते हैं, सदस्य मिलाकर एक परिवार बनता है। तो वैसे ही यहाँ पर जाकिर जो है कंट्री के सभी सदस्यों को मिलाकर एक फैमिली बना रहे हैं। दैट इज कंटिन्यूसली ग्रोइंग, जो क्या है लगातार ग्रो कर रहा है एट एन अनकंफर्ट अनकंट्रोलेबल रेट। अब देखिए अनकंट्रोलेबल रेट ना, अब देखिए अगर हम ध्यान से देखें तो आज जो है ना पॉपुलेशन जो है हमारी वो बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रही है, स्वाभाविक है ना। और जो दर है, रेट का मतलब होता है दर, ठीक है। He tells each one of us to contribute towards, वो ये कहते हैं हर एक व्यक्ति को ना, each one of us to contribute towards creating a new life. और वह यहाँ पर यही कहते हैं हर एक व्यक्ति को कि contribute towards creating a new life, यानी आपको क्या करना है, कंट्रीब्यूट देना है, योगदान देना है नई जिंदगी की तरफ।
In our own manner, और अपने तरीके से आपको क्या करना है, कंट्रीब्यूशन देना है। Because in order to proceed, अब देखिए my dear students, यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती जा रही है ना, हम देख पा रहे हैं कि मेंबर्स ही बढ़ते जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमको क्या करना है, अपने जीवन, जीवन जो है ना उसको उदार बनाना है। तो स्वाभाविक के लिए, स्वाभाविक है उसके लिए हमको कुछ मैनर्स की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक है, आप खुद सोचिए, अगर हम बात करते हैं मैनर, यानी कुछ ऐसे तरीके, ऐसे कुछ ऐसे मीडियम जो आप में मौजूद हैं, जिनके द्वारा आप अपने जीवन को और ऊपर ले जा सकते हो, तो वही बात यहाँ पर कही जा रही है। Because in order to proceed towards development, none of us can manage to relax and observe and let the feeling of being upset. अब देखिए, नन ऑफ अस, कोई भी नहीं, क्योंकि अब आप एक चीज नोटिस कर सकते हो, इन ऑर्डर टू प्रोसीड ना, अगर आपको आगे बढ़ना है टुवर्ड्स डेवलपमेंट, अगर आप डेवलप करना चाहते हो, अपने आप को आगे बढ़ाना चाहते हो, तो none of us can manage, तो कोई भी मैनेज नहीं कर सकता to relax and observe and let the feeling of being upset or annoyed as a result of being unable to achieve something, because the condition which is regularly found in our people. यानी यहाँ पर स्वाभाविक तौर पर यही कहा जा रहा है कि none of us can manage to relax ना, हम में से कोई भी व्यक्ति ना आराम करने के लिए ना मैनेजमेंट नहीं ला सकता ना। आराम करना कौन सी बड़ी बात होती है। And observe and let the feeling of being upset, और क्या करना है, एक फीलिंग होती है उदासी वाली और एनॉयड अर्थात गुस्सा हो जाना, as a result of being unable to achieve something ना। कब होते हैं हम ये सब कुछ, जब हम कोई भी चीज अचीव नहीं कर पाते। Become a condition which is regularly found in our people. और यह क्या है, यह एक कंडीशन बन गई है जो रेगुलरली ना, लगातार हमारे लोगों के भीतर पाई जा रही है। यानी यहाँ पर जाकिर हुसैन जो हैं वो बहुत अच्छे तरीके से एक बात जो है आप सभी के सामने रख रहे हैं। ठीक है, तो हमको लगता है कि यहाँ पर मुझे ऐसा कोई भी पक्ष नहीं है जो समझाने योग्य हो, लेकिन तब भी मैं आपको एक ही बात बताना चाहूँगा कि जब भी हम फैमिली की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं हमको अपने फैमिली मेंबर्स को भी आगे लेकर जाना, उनको बढ़ावा देना है। ठीक है, he tells each one of us to contribute towards creating a new life in our own manner, because in order to proceed towards development none of us can manage to relax and observe. देखिए यहाँ पर सिर्फ इतना ही बताया जा रहा है, इस बात पर आपको फोकस करना है कि हमें अपने जीवन को अच्छा बनाना है, और जीवन को अगर हमको अच्छा बनाना है तो हम क्या करेंगे, कुछ तरीकों को लेकर आएंगे जिनके चलते हम क्या कर सके, अपने जीवन को और अच्छा बना सकें। बस इतना ही आपको ध्यान रखना है।
He could not emphasize more on the fact that we need to work hard consistently. अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, चलिए देखते हैं। He could not emphasize more, है ना, वो ज़्यादा emphasize नहीं कर पाते। On the fact ना, एक जो फैक्ट है, एक जो तथ्य है, that we need to work hard, कि हमको ज़्यादा कठिन कार्य करना है, consistently, silently and wholeheartedly in rebuilding the entire physical, social and cultural life of our country. तो अब यहाँ पर देखिए क्या कहा जा रहा है। He could not emphasize ना, emphasize का मतलब क्या होता है, फोर्स से ना, थोड़ा दबाव के साथ, more on the fact that we need to work, है ना, बात है कि हमको और ज्यादा काम करना है, वर्क कंसिस्टेंटली, कंसिस्टेंटली का मतलब क्या होता है, लगातार, साइलेंटली नहीं धीरे धीरे, एंड होल हार्टेडली अर्थात पूरे दिल के साथ, in rebuilding the entire physical, social and cultural life of our country. यानी बहुत अच्छे तरीके से रिबिल्ड करना पूरे फिजिकल यानी भौतिक, सोशल अर्थात सामाजिक, कल्चरल अर्थात सांस्कृतिक, है ना, जो भी जिंदगी है हमारी कंट्री की उसको। तो ओवरऑल यही बात यहाँ पर बताई जा रही है कि किस तरह से हमको डेवलपमेंट करना है अपना। The hard work that Zakir is asking the citizen to do comprise two types. अब यहाँ पर देखिए क्या कहा जा रहा है, जो हार्ड वर्क है जिसको जाकिर जो है बार बार पूछ रहे हैं, इस आस्किंग द सिटीजन, जो सिटीजन से पूछ रहे हैं, जो हमारे, जो आप एक तरीके से उनको नागरिक कह सकते हो सिटीजन को, of do comprise two types, जहाँ पे दो तरीके से, one that involves working on self. अब देखिए वन सेल्फ ना, खुद पर दो तरीके के सिटीजन होते हैं जो दो तरीके से कार्य करते हैं, खुद के लिए और एक दूसरों के लिए। On its surroundings and environment ना, खुद के सराउंडिंग्स के लिए और अपने एनवायरनमेंट के लिए भी। अब आप देखिए on its surrounding and environment, देखिए सराउंडिंग एनवायरनमेंट की बात यहाँ पर साफ है कि जब भी हम बात करते हैं सिटीजन की तो कहीं ना कहीं क्या है, एक सिटीजन के कर्तव्य होते हैं, मौलिक सिद्धांतों के अनुसार वो कार्य करता है। लेकिन एक बात जरूर है और वो ये है कि जब भी हम बात करते हैं कार्य की, तो जो भी कार्य हम कर रहे हैं, जो भी काम हम कर रहे हैं, एक तो खुद के लिए हो और दूसरों के लिए हो, ठीक है, जहां हम रह रहे हैं surroundings environment, the work that one has to do on one's own self includes walking towards the path concerned with the principles of right and wrong. यानी यहां पर क्या कहा जा रहा है कि जो भी काम ना, the work that one has to one ऑन ऑन सेल्फ, है ना। अब देखिए जो भी कार्य है ना that one has to do, जिसको करना है ऑन वंस ऑन सेल्फ ना, अपने आप पर, उसमें क्या है। अब देखिए बहुत सारे कार्य ऐसे हैं जो हम अपने लिए स्वयं के लिए करते हैं, तो उन्हीं में यहाँ पर इंक्लूड हो जाता है कि कुछ ऐसे काम हैं जैसे कार्य करना, वॉकिंग टुवर्ड्स द पाथ, है ना, अपने जो राह है उसकी तरफ आना, concern with the principle of right and wrong, चिंतित होना, कंसर्न का मतलब होता है चिंतित होना, किन प्रिंसिपल्स के द्वारा, ऑफ कौन से प्रिंसिपल, सही गलत है ना, सही गलत जो बिहेवियर है हमारा, which is only possible with lot of self control, जो कि सेल्फ कंट्रोल के द्वारा ही सही हो सकता है। यानी यहाँ पर स्वाभाविक तौर पर एक बात कही जा रही है और वो ये है कि सेल्फ कंट्रोल जो है कहीं ना कहीं हमारा सही गलत की जो हमारी क्या कहना चाहिए एक बिहेवियर है ना बन जाती है हमारा। एक तरीके से आप देख सकते हो, आपने सुना होगा कि एक लड़का है उसका बहुत सही गलत ना बिहेवियर होता है, कभी वो लोगों के साथ अच्छा बिहेव करता है, कभी बहुत बुरा बिहेव करता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर राइट और रॉन्ग बिहेवियर जो है उसके बारे में बहुत अच्छे तरीके से मैंने बताया है। तो यहाँ पर जब भी हम खुद की बात करते हैं तो खुद पे हमको क्या करना है, संयम लाना है, खुद पर कंट्रोल करना है, और यही वाली बात जो है यहाँ पर कही जा रही है। This would result in a free moral personality, और ऐसा करने से क्या होगा, हमको एक आजाद मॉरल पर्सनालिटी मिल जाएगी, which can only be ignored at our own risk ना, और जिसको तो भाई अगर हम चाहें तो इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमको रिस्क लेना पड़ेगा। He says that, अब यहाँ पर जाकिर कहते हैं that result can only survive if they are put to use in creating a society. अगर आप चाहते हो कि जो रिजल्ट है वो सर्वाइव करें तो they are put to use in creating a society. तुमको क्या करना चाहिए, सोसाइटी को बनाए रखने के लिए उपयोग में लाना चाहिए। That has an advantage to give its people, जिसका अपना खुद का एडवांटेज है, to give its people a lifestyle which is fair, elegant and decent. जिसके द्वारा क्या होता है, उसका खुद का एक एडवांटेज है कि लोगों की जो जिंदगी है वो कैसी बन जाती है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, एलिगेंट और डिसेंट बन जाती है। तो मुझे लगता है कि आप लोगों को यहाँ पर सारी बातें अच्छे तरीके से समझ में आ रही होंगी। Similarly, in order to transform into excellence, अगर हमको उत्कृष्टता पानी है, a person need the same level of development. तो अगर एक जैसा आप अगर ध्यान दो ना, यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, एक्सीलेंस चाहते हैं हम, अपना आप को बदलना चाहते हैं, उत्कृष्ट स्तर पर लाना चाहते हैं, ठीक है। तो अ पर्सन नीड, तो आदमी को किस चीज की आवश्यकता है, सेम लेवल ऑफ डेवलपमेंट, एक जैसे डेवलपमेंट की आवश्यकता है।
फ्रॉम इट्स सोसाइटी ना, अपने सोसाइटी से। Thus he asked the audience to involve themselves entirely in making it possible by working both on themselves and the society. तो यहाँ पर वो यही कह रहे हैं कि हमको क्या करना है, खुद पर भी कार्य करना है और समाज के लिए भी कुछ करना है, ताकि हम क्या कर सके, बहुत अच्छे तरीके से अपने सोसाइटी को ऊपर उठा सकें। यानी स्वभाव है, स्वाभाविक बात यहाँ पर यही है कि in order to transform into excellence, अगर हम उत्कृष्टता चाहते हैं तो खुद पर भी काम करें और दूसरों के लिए भी कार्य करें। अब यहां पर देखिए क्या कहा जा रहा है, दिस टू फोल्डेड अटेम्प्ट, दो फोल्डेड अटेम्प्ट। देखिए फोल्ड, जिसे हम कपड़े की बात करते हैं ना, आपने कपड़ा देखा होगा, दो गिढ़ी करना, फोल्ड में आ जाना। तो टू फोल्डेड अटेम्प्ट यानी एक तो खुद पर कार्य करना और दूसरों के लिए सेवा वाला कार्य करना। विल चेंज द सर्कमस्टेंसेस, वो क्या करेगा, सर्कमस्टेंसेस को चेंज करेगा, परिस्थितियों को चेंज करेगा, किसके, हमारे राष्ट्र के। For the better and has been referred to as special flavour. और इसी को क्या कहा गया है, इसी को कहीं ना कहीं एक स्पेशल फ्लेवर माना गया है। देखिए स्पेशल फ्लेवर क्या होता है, स्वाद ना, आप लोग जानते हैं स्वाद क्या होता है। जब आपने कुछ खाया होगा तो आप लोगों को बहुत अच्छा ना एक फ्लेवर सा आता है कि मैंने कुछ खाया है, तो खाते ही आप लोग ना जीभ में एक अलग स्वाद आएगा, खट्टा मीठा, है ना। तो यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि जो टू फोल्डेड अटेम्प्ट है वो क्या करेंगे, बदलाव लाएंगे सर्कमस्टेंसेस में, किसके, हमारे राष्ट्र के। For the better and has been referred, हमारे अच्छाई के लिए, और उसको कहीं ना कहीं रिफर किया गया है, कैसे, एक स्पेशल फ्लेवर की तरह। इट इज इंपॉर्टेंट, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, as the state is not only concern, कि राज्य सिर्फ कंसर्न्ड नहीं है ना, चिंतित नहीं है, किसके साथ, with disturbing authority, distributing authority and exercise of power, but also morals, ethics and values. यानी यहां पर क्या कहा जा रहा है कि स्टेट जो है सिर्फ एक ही विषय को लेकर चिंतित नहीं। अब देखिए कहीं ना कहीं क्या होता है कि स्टेट ना चिंतित रहता है कहीं ना कहीं डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर कि अथॉरिटी को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है, और एक्सरसाइज ऑफ पावर ना, एक्सरसाइज का मतलब शक्ति को किस तरह अलग अलग जगह डिस्ट्रीब्यूट करना है, कैसे शक्ति को कंट्रोल करना है, किस पर किस पे जाना चाहिए, ठीक है। बट ऑल्सो कहीं ना कहीं मॉरल एथिक्स और वैल्यूज पर भी क्या है, राज्य की चिंता होती है। स्वाभाविक है, राज्य क्या करता है, अथॉरिटी को दिखाता है ना कि यहाँ पर ये राज्य शासन करेगा, यहाँ पर ये राज्य शासन करेगा, और इस तरह से उसका कंट्रोलिंग पावर जो होता है ना कहीं कहीं रहता है। तो एक्सरसाइज ऑफ पावर, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटिंग अथॉरिटी, तो ये सब कुछ जो है ना ये तो है ही राज्य के भाग, लेकिन मॉरल एथिक एंड वैल्यूज का अपना खुद का एक बहुत बड़ा रोल होता है। तो यही बात जो है यहाँ पर कही जा रही है अच्छी तरीके से।
Use of power for righteous reason is considered a part of our national behavior. अगर मैं बात करता हूं शक्ति की, तो जो पावर है ना, जो शक्ति का यूज है फॉर राइटियस रीजन है, सही चीज के लिए, सही रीजंस के लिए, is considered a part of our national behaviour. उसको अपने नेशनल बिहेवियर का क्या मानेंगे? पार्ट मानेंगे, एक भाग मानेंगे। Which has also been passed down from one on one of the greatest leaders of the history. ना ये जो बिहेवियर है कहीं ना कहीं पास ऑन हुआ है किनके द्वारा? हमारे सबसे बड़े इतिहास के जो लीडर हैं महात्मा गांधी, उनके द्वारा। Thus he ask us, है ना, वो हमसे क्या पूछते हैं? To commit ourselves in working towards strengthening the nation, है ना। वो हमसे ये कहते हैं, वो हमको यही उत्साह प्रदान करते हैं कि हमको कार्य करना चाहिए ताकि हम मजबूत बना सके, स्ट्रेंथन कर सके किसको? राष्ट्र को, हमारे नेशन को। And maintaining peace within it, और उसके भीतर ही हम क्या करें, उसके भीतर ही भीतर हम अपने यहाँ क्या करें, शांति को लेकर आए। तो वही बात यहाँ पर कही जा रही है। तो शक्ति की अवधारणा जो है my dear student, शक्ति से क्या होना चाहिए? मॉरल पर्पसेस का कार्य होना चाहिए। शक्ति मॉरल पर्पसेस के लिए ही होती है, ना कि शक्ति का उपयोग हम करते हैं किस चीज के लिए, गलत कार्यों को करने के लिए। तो वही बात जो है महात्मा गांधी ने भी सरल शब्दों में बताई थी। Zakir expresses his trust in the people of his country. अब यहाँ पर जो हमारे हुसैन जी हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं his trust ना, जो उनका विश्वास है वो ना, उसको इन द पीपल, जो लोग हैं उनमें, ऑफ his country ना, जो उनके कंट्री के लोग हैं उन पे वो क्या करते हैं, बहुत विश्वास जताते हैं in bringing the necessary spirit to achieve great result in both self and societal development. क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत महत्वपूर्ण ना जो भावना है, जो स्पिरिट है किसकी, टू अचीव ग्रेट रिजल्ट ना, बड़े बड़े रिजल्ट को प्राप्त करने के लिए बोलते हैं ना, जो स्पिरिट होती है, एक भाव जो होता है वो in both self and societal development. तो उन भावनाओं को लाना किसके लिए, खुद को और सोसाइटी को डेवलप करने के लिए कहीं ना कहीं इसका रोल जो है वो बहुत बड़ा है। तो यहाँ पर इसी बात पर प्रकाश डाला गया है।
He feels honoured to be able to play his part in this delightful journey. तो वो ये कहते हैं कि उनको बहुत खुशी हो रही है, उनको बहुत सम्मानित होने का महसूस हो रहा है कि वो बहुत सम्मानित हो रहे हैं, उनको खुशी हो रही है, प्रसन्नता हो रही है। क्यों? क्योंकि he is to able to play ना, टू बी एबल टू प्ले, यानी वो क्या कर पा रहे हैं, रोल प्ले कर पा रहे हैं, एक पार्ट अपने जीवन का, है ना। अब हम सब क्या करते हैं, अपने जीवन में रोल प्ले करते हैं, तो वैसे ही वो क्या कर रहे हैं, able to play his part in delightful journey. अब ये जो डिलाइटफुल जर्नी है, जो आनंदमय यात्रा है ना, इंचेंटेड जिसको आपने आखिरी में पढ़ा होगा, तो ये जो डिलाइटफुल जर्नी है, इंचेंटेड इंटरप्राइज है, उसमें उनका बहुत बड़ा रोल जो है वो कहीं ना कहीं हमको देखने को मिलेगा। और कहीं ना कहीं हमको ऑलरेडी ये जो बता रहे हैं उसके हिसाब से, लेकिन हमको तो मिल चुका है क्योंकि ये स्पीच ऑलरेडी हो चुकी है, बहुत समय पहले की बात है। लेकिन यहाँ उन्होंने अपनी यात्रा को सुगम बताया है, बहुत अच्छा बताया है। यानी स्वाभाविक है कि यहाँ पर एक तरफ हम देख पा रहे हैं जाकिर हुसैन जी के विचार जो कहीं ना कहीं खुद को आगे बढ़ाने के लिए हैं, और कहीं और हम देख सकते हैं कि इनके विचार अपने को हट के ना, अपने अपने तो ठीक है, लेकिन दूसरों के प्रति भी अच्छे भावों के लाना, उनका उद्धार करना, उनको भी आगे खड़ा करना, तो यही भावना जो है वो महत्वपूर्ण है। तो हमने पूरे समरी में क्या देखा, हमने समरी में ये देखा उन्होंने वैल्यूज़ को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया, ठीक है, नेशनल कल्चर, नेशनल कैरेक्टर को इंपॉर्टेंस दिया। उन्होंने कहा कॉन्स्टिट्यूशन का रोल बहुत बड़ा है। उन्होंने कहीं ना कहीं आप देख सकते हो महात्मा गांधी ना, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इन सबको भी मेंशन किया है, ठीक है। उन्होंने उसके अलावा भी इस जो स्पीच है उसमें उन्होंने बताया है कि वो देश के लिए क्या करना चाहते हैं, दो कार्यों के बारे में बताया है, खुद के लिए और दूसरों के लिए। तो स्वाभाविक है ओवरऑल इस समरी में आप लोगों को ये बात स्पष्ट हो चुकी होगी कि इनका विचार कहीं ना कहीं देश को आगे लाने के लिए है। तो राष्ट्रपति बनने के बाद भी उन्होंने बहुत अच्छे कार्य किए होंगे, और जो कि अगर आप उनकी ऑटोबायोग्राफी या कुछ भी ऐसे कार्य उनके ऊपर लिखे हो तो आप उनको पढ़िए अलग से, ये आप लोग करें ताकि आप उनके बारे में और भी कुछ जान सकें। तो मुझे लगता है कि आप लोगों को यहाँ पर सब कुछ क्लियरली समझ में आ गया होगा। तो माय डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारी समरी जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अगर इसके अलावा भी कोई डाउट हो आपके माइंड में तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर आप लोग बता सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे टॉप कोर्सेज अवेलेबल हैं, ठीक है, English मीडियम, hindi medium, ठीक है। हम सभी आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते हैं। आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।